दो ऐसे तरीके जिससे आपको एक्षिलम पता लगा कि continuous trend reversal लेगा जैसे यहाँ देखो एक downtrend है क्योंकि यहाँ पर continuous lower lows और lower highs लग रहे हैं नो कभी यह trend reversal लेगा और market वापिस से उपर जाएगा आगे देखते हैं अब यहाँ देखो downtrend के continuation के लिए हमें यहाँ पर एक और low चाहिए था लेकिन market ने नया low नहीं लगाया और इस swing को break करके market वापिस से उपर चला गया मतलब market अब यहाँ पर नीचे नहीं जाएगा और यह downtrend अब reverse हो जाएगा और देखो ठीक ऐसा ही हुआ और market अब पूरा का पूरा uptrend के अदर चला गया ना दूसर तरीका reversal का यहाँ भी downtrend था क्योंकि lower lows और lower highs लग रहे हैं अब यह downtrend कहां से reverse होगा market में आगे देखते हैं तो यहाँ पर market ने तेजी से previous swing को break किया मतलब यह demand zone था जब नीचे से market तेजी से reverse हो जाए तो वो demand zone होता है और वहाँ से downtrend का market reversal लेता है और आगे market uptrend में चला गया अगर आप और भी reversal strategy चाते हैं तो हमें comment करके बताएं और stock calls के लिए आप हमें telegram पर follow कर सकते हैं जिसका link आपको comment box के अंदर मिल जाएगा